ये सूजी मैदा का पुआ है, कितना सॉफ्ट है, आप देख देख ही सकते हो इसको कैसे बनाते हैं। चल चल अब इसका मैं आपको रेसिपी बताती हूँ। इसके लिए मैं हाफ के जी मैदा और सौ ग्राम सूजी डाल रखी हूँ। इधर मैं चार सौ ग्राम चीनी पानी में घोल के रखी हूँ अलग से। और ये मैदा और सूजी को थोड़ा सा मिक्स कर लेती हूँ। और मिक्स करने के बाद जो पानी का घोल रखा हुआ है उसको मैं थोड़ा थोड़ा कर करके मिक्स कर लेती हूँ। इसको अच्छी तरह से मिक्स खाली करना है और कुछ नहीं करना है, आराम से आप मिक्स करो। इसको देख सकते हो जितना चीनी और पानी है जो रखा हुआ है, आप अपने हिसाब से जैसे आप मीठा खाते हो उसी हिसाब से आप डालो चीनी, लेकिन हम थोड़ा कम मीठा खाते हैं इसीलिए चीनी थोड़ा कम दिए हैं। ये देख सकते हो, ये मेरा आप कुछ नहीं करना है, इसको ढक के पाँच से छः घंटे के लिए आप आप इसको छोड़ दो, आप ढक के रख दो साइड में। और और पाँच से छः घंटे के बाद देख सकते हो कैसा हो गया है, फूल चुका है मैदा पूरी तरह से, मैदा और सूजी। और इसमें मैं इलायची कूट के रखी थी वो रखी हूँ। आप चाहे तो इसमें आप पाउडर भी रख सकते हो। इसके इससे क्या होता है, स्वाद अच्छा आ जाता है। अच्छा, इधर मैं दूध रखी हूँ, इसको दूध में मिक्स करके घोलना है। इसमें अभी पानी पानी नहीं डालना है, ओनली दूध से ही इसको घोल तैयार करना है। देख सकते हो ज़्यादा मोटा भी नहीं करना, ज़्यादा पतला भी नहीं। इसका रेशा देख सकते हो, ऐसे ही स्मूथ, ऐसे ही अच्छा लगता है। ऐसे ही आप अपने घर में बनाकर दिखाओ। ये देख सकते हो एकदम मेरा पुआ का घोल एकदम रेडी है। अब इधर मैं कलाई कढ़ाई में ऑयल गर्म करने के रखी थी, ये मेरा पुआ का घोल मैं जो रखी थी उसको डाल दी हूँ। दिखाती हूँ आपको पुआ कैसे बनाया जाता है। और अब इसको आस्ते कलछी की मदद से आस्ते आस्ते आप तेल को उसके पुआ के ऊपर डालना है। ऐसे इससे क्या होगा, जो ऊपर का भाग, ऊपर का जो ये पार्ट है पुआ का, अच्छी तरह से पक जाता है। इधर देखो ये पलट दी हूँ, एक साइड से मेरा हो गया पुआ बना हो गया है। अब दूसरे साइड से अब अब देख सकते हो मेरा ये पुआ बिल्कुल रेडी है, खाने के लिए तैयार है। अब बहुत टेस्टी है, बहुत सॉफ्ट बनता है फ्रेंड्स, आप लोग भी बनाकर खाओ। फ्रेंड्स एक ज़रूरी बात, एक गैस का फ्लेम एकदम कम रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है। इधर मैं एक और पुआ आपको दिखा रही हूँ कैसे मैं बना रही हूँ। ऐसे एक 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 करके मैं सारे पुआ को बना के आपको आपको दिखा रही हूँ। इधर मैं पुआ को कलछी की मदद से आस्ते आस्ते इसके ऊपर तेल डाल रहे देख सकते हो मेरा पुआ एक और पुआ बन के मेरा रेडी है। इधर अब मैं एक एक करके बारी बारी करके सारा पुआ बना लेती हूँ। ऐसे ही आप लोग भी बनाओ और खाओ, बहुत टेस्टी बनता है, बहुत सॉफ्ट भी बनता है, कोई भी खाया खा सकता है इसको। और अगर मेरा ये पुआ सूजी मैदा का पुआ अच्छा लगे हो, रेसिपी अच्छा लगे हो तो please like करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना।